हम मौजूद हैं बनारस में और बनारस के एक आपको मॉडल पोलिंग बूथ पर लेकर आया हूं कि देखिए तापमान भले ही बढ़ रहा हो लेकिन चुनाव आयोग किस तरह की तैयारियां कर रहा है कि जो मतदाता मतदान करने आए उनको धूप से बचाया जा सके। फिलहाल अगर हम बनारस की बात करते हैं तो पिछले कुछ दिनों में यहाँ का तापमान सैंतालीस डिग्री तक दर्ज किया गया है और जो फील्स लाइक यानी कि जो महसूस होता है वो 50 डिग्री से ज़्यादा महसूस होता है। इसी वजह से ऐसे पोलिंग बूथ तैयार किए जा रहे हैं जहां पर पूरे के पूरे ग्राउंड को इस तरीके से टेंट से कवर किया जा रहा है, जिससे कि जो भी मतदाता जब यहां पर पहुंचे तो उनको कड़ी धूप में ना खड़ा होना पड़े। और यकीन मानिए धूप में खड़े होने से बेहतर यहां पर काफी आपको अच्छा महसूस होता है। और जब सैंतालीस डिग्री का तापमान हो, पैंतालीस डिग्री का तापमान हो, लेकिन उस सब के बीच में आपको इस तरह से जो छांव मिल जाए जहां पर थोड़ी सी गर्म हवाई सही हवा लगती रहे तो काफ़ी राहत मिलती है। और क्योंकि मैं आपको लेकर आया हूं एक आदर्श पोलिंग बूथ पर यानी कि मॉडल पोलिंग बूथ पर, तो यहां पर इंतज़ाम भी खास है। यहाँ पर लोगों के लिए जो है पीने के पानी का भी इंतजाम किया जाएगा। जैसा हमने देखा है मॉडल पोलिंग बूथ पर, वहाँ पर जो है कूलर और पंखे भी लगाए जाते हैं और कुछ इस तरीके से कारपेट भी बिछाए जा रहे हैं। तो चुनाव आयोग की कोशिश ये है कि तापमान भले ही बढ़ा हो लेकिन आपकी सुविधा के लिए यानी मतदाताओं की सुविधा के लिए कुछ ऐसे इंतजाम किए जाएं जिससे कि लोगों की दिक्कतों को कुछ हद तक कम किया जा सके। और इसी वजह से अगर आप इस पूरे परिसर को देखेंगे जहां पर मैं मौजूद हूं, जिस स्कूल पे, इसको पूरी तरह से कवर किया जा रहा है। पूरा इसको जो पूरा जो ग्राउंड को कवर कर रहे हो इस तरह से,
हाँ सर।
गर्मी से बचाने की कोशिश है।
हाँ, कूलर फूलर सब है।
हाँ, कूलर वूलर भी है, पीने का पानी सब लगा रहे हैं।
हाँ, सब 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 व्यवस्था है सर।
तो जो भी मतदाता आएगा उसको गर्मी में सूरज के नीचे तो नहीं खड़ा होना पड़ेगा।
नहीं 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 सर, इसलिए देख रहे हैं कूलर लगा है, फर्श लगा है, नीचे कारपेट कारपेट बिछा है, कूलर लगेगा अंदर, अंदर कूलर रहेगा, बुजुर्गों के लिए सुविधा अलग से।
हाँ, नीचे कारपेट भी, मतलब जमीन में है, कूलर भी लगेगा, बुजुर्गों के लिए अलग सुविधा। और क्या होगा?
अरे और जो सुविधा एक चाहिए इंसानों को सुरक्षित वो मत, हाँ वो सब है।
हाँ हाँ, सुरक्षित रखने के लिए, मतदान करने के लिए, तो वो सब इंतजाम है। देखिए साफ तौर पर जो है यहाँ I am a proud voter इस तरीके का जो है संदेश, जो सेल्फी पॉइंट है वो भी जो है तैयार किए गए हैं। तो निश्चित तौर पर कोशिश ये की जा रही है कि जब भी मतदाता मतदान करने के लिए यहाँ पर पहुंचे तो उस दौरान उनकी समस्याओं को कम किया जा सके और वही कोशिशें यहाँ पर नजर आ रही हैं। तो जब चुनाव आयोग इतनी तैयारियां कर रहा है इस गर्म मौसम में आपके लिए कुछ थोड़ी सी राहत प्रदान करने का, तो आपका भी दायित्व बनता है कि आप भी कोशिश करें कि अपने मत का इस्तेमाल ज़रूर करें। मौसम ज़रूर गर्म है, उसका तरीका आप जो है सुबह और शाम जो है वोट करने का तरीका निकाल सकते हैं, या फिर यहाँ पर अगर पहुँचते भी हैं तो फिर कोशिश करें कि जल्दी जल्दी मतदान करें और अपने घर वापस जा सकें। तो चुनाव आयोग की कोशिश ये है कि ऐसे इंतजाम किए जाएं जिससे कि लोगों की दिक्कतों को कम किया जा सके। तो अब जिम्मेदारी आपकी भी है कि आप भी निकलिए अपने घरों से बाहर और कीजिए अपने मत का इस्तेमाल। सहयोगी कैमरा पर्सन राजेश मीणा के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, बनारस।